Hello students, welcome in Vishesh Classes. Chapter 2 के हम बहुविकल्पीय प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर एक, द्विघात बहुपद तीन x square minus x minus चार के शून्यक हैं। इन चार ऑप्शंस में से, इन चार में से कोई एक जो है द्विघात बहुपद तीन x square minus x minus चार के शून्यक हैं। उसके लिए जो तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो में वो सबसे आसान तरीका है। इसको हल करने के कई तरीके हैं। इस प्रश्न को हम कई तरीके से हल कर सकते हैं, लेकिन जो मैं तरीका आपको बता रही हूँ वो आपको सबसे आसान लगने वाला है। ठीक है, सबसे पहले तीन x square minus x minus चार, ये जो बहुपद है इसमें आपको पता चल रहा है कि ये a x square plus b x plus c से अगर इसकी तुलना की जाए तो ए कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। बी एक्स के साथ बी है तो यहाँ एक्स के साथ क्या है, माइनस, जिसको हम माइनस वन लिखेंगे। सी, सी कितना आ जाएगा, माइनस चार। हम जो भी आपको समीकरण दी जाएगी तीन x square minus x minus चार, उसमें उसकी तुलना a x square plus b x plus c से करके ए बी सी की वैल्यू निकाल लेंगे। फिर जो हमें शून्यकों के योगफल का फार्मूला पता है, शून्यकों के योगफल का फार्मूला क्या होता है, इसमें हम कई तरह के क्वेश्चन हल कर लेंगे इसी एक प्रश्न के अंदर। शून्यकों का योगफल, इससे पहले मैंने एक वीडियो में आपको बताया है कि आपको समीकरण दी जाए तो हम शून्यकों का योगफल कैसे निकालते हैं, वह वो भी आपका रिवाइज हो जाएगा। शून्यकों का योगफल होता है minus b by a. Minus b कितना है इसमें, माइनस एक है, ए कितना है, ए तीन है, माइनस माइनस प्लस हो जाता है तो ये बन जाएगा एक बटे तीन। शून्यकों के योगफल का फार्मूला जैसे है वैसे ही शून्यकों के गुणनफल का फार्मूला आपको याद आ रहा होगा। क्या होता है फार्मूला, सी बटे ए। सी माइनस चार है, ए तीन है। ठीक है, ये शून्यकों का गुणनफल आ गया है। हमें द्विघात बहुपद के शून्यक बताने हैं, इनमें से ये वाला है, ये है, ये है, ये है, इन इसमें शून्यक बताने हैं। तो हम देखो अब हमें शून्यकों का योगफल, इन शून्यकों का जो इस बहुपद के हैं शून्यकों का योगफल पता चल गया है। अगर हम इस ऑप्शन में देखें, इन सभी ऑप्शंस में देखें कि किस शून्यकों का योगफल एक बटे तीन बन रहा है और गुणनफल माइनस चार बटे तीन बन रहा है। जैसे हम ए ऑप्शन को देखें, जैसे ए ऑप्शन क्या है, एक माइनस चार बटे तीन, एक और माइनस चार बटे तीन, इनका अगर योगफल करें, एक प्लस माइनस माइनस चार बटे तीन, इसका लघुत्तम आ जाएगा तीन, तीन एकम तीन घटा चार, तीन में से चार घटाएंगे माइनस एक आ जाएगा, माइनस एक बटे तीन आ जाएगा। लेकिन जो योगफल है एक बटे तीन आया है और जो ये शून्यक है इनका योगफल माइनस एक बटे तीन आया है, तो यानी ए ऑप्शन तो नहीं हो सकता। ठीक है, अब हम बी ऑप्शन की तरफ जाएंगे। बी ऑप्शन में माइनस एक और चार बटे तीन है, इन दोनों का योगफल करेंगे, इन दोनों शून्यकों का योगफल करेंगे, लघुत्तम कितना आ जाएगा तीन, तीन को माइनस एक से गुना किया माइनस तीन जमा चार, चार में से तीन घटाएंगे एक, एक बटे तीन, तो शून्यकों का योगफल हमारा भी एक बटे तीन आया था, इन शून्यकों का योगफल भी एक बटे तीन आया है। ऐसे ही हम गुना भी करके देख लेते हैं, इन शून्यकों की माइनस एक और चार बटे तीन की अगर हम गुना करते हैं तो ये बन जाएगा माइनस एक और चार बटे तीन की गुना करते हैं तो माइनस चार बटे तीन, यहाँ भी शून्यकों की गुना माइनस चार बटे तीन आई है, तो यानी जो ऑप्शन नंबर बी है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। हमें सी और डी को चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो बच्चे इसको स्पीड से करना चाहें तो देखो इसको समझना बहुत आसान है, हमें यहाँ से वैसे भी पता चल सकता है, आपको शॉर्ट में भी बता देती हूँ। ये तो मैंने कमज़ोर बच्चों के लिए कुछ लॉन्ग तरीका बताया है। शॉर्ट तरीका क्या होगा, इसके शून्यकों का योगफल आपको ए बी सी तो पता चल ही जाता है कि ए तीन है, बी माइनस एक है और सी माइनस चार है, तो योगफल तो माइनस बी बटे ए, साथ ही आपको पता चल जाएगा कि क्या बन जाएगा, माइनस है एक माइनस यहाँ है तो प्लस एक बटे तीन आ जाएगा। सी बटे ए जो गुणनफल है वो माइनस चार बटे तीन आ जाएगा। तो अगर कोई बच्चा गुना ही करके देख ले सबकी, इन दोनों की गुना माइनस चार बटे तीन बन रही है, ठीक है, इन दोनों की गुना भी माइनस चार बटे तीन बन रही है, गुना करके देखते हैं माइनस एक गुना चार बटे तीन, माइनस चार बटे तीन बन रही है, इन दोनों की गुना लेकिन प्लस चार बटे तीन, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। इसको भी देखें तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता कि इनकी गुना भी चार बटे तीन बन रही है। तो इन दोनों में से हमें चेक करना है, तो इसको और इसको हमने जोड़ के देख लेना है, ठीक है, जो आप बड़े स्पीड से भी कर सकते हो। एक माइनस चार बटे तीन जोड़ के देखा तो ये बन गया लघुत्तम तीन, तीन घटा चार माइनस एक बटे तीन, माइनस एक बटे तीन तो लेकिन योगफल आया ही नहीं हुआ, तो यानी दूसरा ऑप्शन होगा, उसको आप करके भी देख सकते हो कि माइनस एक जमा चार बटे तीन, तीन लघुत्तम, तीन माइनस तीन प्लस चार, एक बटे तीन, ठीक है। तो ये कौन सा ऑप्शन आएगा, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो। आज का होमवर्क है तीन x square minus x minus चार के शून्यक निकालने हैं आपने, और सेकंड क्वेश्चन छः एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस तीन के शून्यक निकालने हैं। थर्ड सम है तीन एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस एक के शून्यक, और ये सभी मुझे भी मुझे करके भेजने हैं। और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।